हेलो गाइस, एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel A B Square Educational Group में स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ 10th class का Biology का अगला पार्ट, जिसमें आपका चल रहा था chapter life process and nutrition. तो दोस्तों इस, इस वीडियो में आपको देखे, आपको बताने जा रहे हैं अमीबा का भोजन क्या है और इसकी क्रिया विधि का वर्णन करने जा रहे हैं। तो ये आपका बिहार बोर्ड या आपका यूपी बोर्ड हो, कोई भी बोर्ड हो, वहाँ पे आपको 5 नंबर का यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा। तो दोस्तों देखते हैं कि अमीबा का भोजन क्या होता है। तो पहले समझिएगा कि अमीबा का जो भोजन होता है, कीड़े, छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, शैवाल होता है और कुछ जीवाणु होते हैं। अमीबा का ये भोजन होता है, समझे ना। अब इस चीज़ को समझते हैं कि आखिर ये भोजन को ग्रहण करता है तो कैसे करता है, ताकि इसकी क्रिया विधि यानी जो भोजन को क्रिया करता है यानी कैसे, यानी फंक्शन कैसे इसको फूड प्रोडक्ट को, अ, एब्जॉर्ब करने का ना, तो फूड प्रोडक्ट को ये कैसे लेता है, तो वो बात को समझिएगा। तो सबसे पहले क्या करता है कि जैसे ये अमीबा देख लिया कि कोई इसके पास कोई कीट पक्षी है या कीट है, है ना, कीट पक्षी है या कोई जीवाणु है या कोई शैवाल है। तो यहाँ पे मान लीजिएगा कि ये जी-, यहाँ पे आपका कोई आपका है जीवाणु। अब यहाँ पे अमीबा है। अब अमीबा का जो हम लोग जानते हैं कि जो आकार होता है वो अनिश्चित होता है, इसका कोई शेप एंड साइज कोई निश्चित नहीं होता, इसका आकार अनिश्चित होता है। अब दोस्तों जैसे ही अमीबा देखा कि यहाँ पे इसका कोई फूड प्रोडक्ट है, यहाँ पे कुछ खाने योग्य इसका चीज़ है, तो इसकी ओर अग्रसर होने लगता है। अब ये अग्रसर होता है कि इसके सहायता से, न तो इसको गोड़ हाथ नहीं, गोड़ है नहीं इसका हाथ है, तो इसके इसमें एक फ्लैजिला पाया जाता है या सिलिया, सुना, फ्लैजिला या सिलिया के सहायता से क्या होता है, ये अपने फूड प्रोडक्ट की ओर अग्रसर होता है। जैसे ही इसको देखा फूड प्रोडक्ट तो इसको ओर अग्रसर होगा। अभी धीरे धीरे अग्रसर होके क्या करेगा, एक अपने आकार को ऐसा कर लेगा ताकि उस प्रो-, फूड प्रोडक्ट को अपनी ओर अंदर ग्रहण कर सके या अंतर्ग्रहण कर सके, अपने अंदर ग्रहण या अंदर, अपने अंदर ले सके। तब यहाँ से क्या किया कि अपने यहाँ पे मुंह ऐसे करके यहाँ पे आपका फटा, इसका यहाँ पे ऐसे करके फाड़ लेता है, सुना। अब इसकी ओर क्या करेगा कि इस फूड प्रोडक्ट को क-, चारों ओर से घेरने की कोशिश करता है। अब यहाँ से क्या करेगा कि चारों ओर से इसे अपने फूड प्रोडक्ट को घेर लेगा। अब यहाँ पे ये आ गया, अब इसके अंदर ही समा गया, यहाँ पे जो घेरा है ये चारों पट्टी से इसे घेर लेगा, है ना। अब ये अंदर आ जाएगा। अब ये जहाँ पे ये आया, अब इस स्थान को बोला जाता है रसधानी। क्या बोला जाता है? रसधानी। सुनिएगा और बात को समझिएगा। इस स्थान को बोला जाता है रसधानी और इस स्थान पे ही आपको वाटर पाया जाता है। इस अमीबा में जो रसधानी होता है, रसधानी में ही आपका उसका वाटर होता है और यहाँ पे कुछ एंजाइम होता है जो इस फूड प्रोडक्ट को इसे पचाने का कार्य करता है, डाइजेस्ट करने का कार्य करता है वो एंजाइम। अब यहाँ पे वाटर और एंजाइम मिल दोनों मिलकर इस फूड प्रोडक्ट को क्या करेगा, डाइजेस्ट करेगा। अब जैसे ही यहाँ से डाइजेस्ट हो गया तो इसमें से एनर्जी मिलेगी। जब कोई चीज़ हम लोग खाना खाते हैं तो वो पचता है तो उससे से हम लोग को एनर्जी मिलता है। अब उस एनर्जी को क्या, जब हम लोग का यहाँ पर शरीर में पेट अमाशय में पचता है तो क्या अमाशय ही बल्कि हम लोग को कह सकते हैं पाचन तंत्र डाइजेस्टिव सिस्टम में यहाँ बड़ी आंत तक हम लोग को पचते रहता है, खाना डाइजेस्ट होते रहता है। अब जहाँ तक ये डाइजेस्ट हुआ तो क्या वो डाइजेस्ट के बाद एनर्जी क्या वहीं पर रह जाता है? बिल्कुल नहीं, वो पूरे प्रोडक्ट यानी पूरे उसके ओवरऑल पूरे बॉडी में पहुंचाता है उस एनर्जी को। तो ये भी क्या करेगा, यहाँ से डाइजेस्ट हुआ तो ये अपने एनर्जी को पूरे यहाँ पे इसके बॉडी में पहुंचाएगा। तो यहाँ पे ये परिवहन होगा, पहुंचाने वाला ही परिवहन कहलाता है हाँ। अब यहाँ से पहुंचा दिया पूरे प्रोडक्ट को। अब ये यहाँ पे कुछ ऐसे भी पदार्थ हो गए जिसका यूज नहीं होगा, अपशिष्ट पदार्थ जिसको बोलेंगे, इसका कोई यूज नहीं होगा, यूजलेस होगा अमीबा के लिए। तो वो क्या करेगा कि इस यूजलेस पदार्थ को बाहर कर देगा, अपने अंदर से बाहर कर देगा। अब यहाँ से एक बात समझिएगा कि इस अमीबा का ना तो कोई आकृति होता है कि हम लोग बता सकते हैं कि यहाँ से अपने फूड प्रोडक्ट को, अपशिष्ट पदार्थ को बाहर फेंकेगा, लेकिन यहाँ पे इसका कोई निश्चित आकार नहीं होता है। तो क्या करता है कि इसके लिए यानी अपशिष्ट पदार्थ को बाहर करने के लिए इसका कोई निश्चित आकार नहीं होता है। इसका जहाँ यानी नज़दीक पड़ा वहीं से इसको क्या कर देगा, अपने बॉडी को पार्ट को हल्का ऐसे करेगा, चिसक जाता है वहाँ से और फट के और उसको क्या कर देता है, फूड प्रोडक्ट को यानी अपशिष्ट पदार्थ को बाहर कर देता है। यानी ये क्या करेगा, यहाँ से इस जो भी आपका अपशिष्ट पदार्थ है यहाँ से इसको निकाल देगा बाहर। अब यही प्रोसेस, यही क्रियाविधि इसमें देखने को मिला है ना। तो इसी चीज़ को हम लैंग्वेज के तौर पर कैसे लिखेंगे, ये फाइव नंबर का क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। तो सुनिएगा लैंग्वेज के तौर पर इसको कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले पूछा गया क्या चीज़ कि अमीबा का भोजन क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले बोलेंगे क्या चीज़ कि अमीबा का जो भोजन होता है छोटे छोटे कीड़े मकोड़े और आपका क्या होता है शैवाल तथा कुछ जीवाणु होते हैं, ऐसा हम लोग लिखेंगे। फिर अगला लाइन हम लोग क्या लिखेंगे कि अमीबा में पोषण करने के लिए अंतर्ग्रहण होता है, है ना। अमीबा में पोषण करने के लिए अंत, सुनिएगा बात को समझिएगा, अमीबा में पोषण करने के लिए अंतर्ग्रहण यानी क्या करेगा, उसे फूड प्रोडक्ट को अंतर्ग्रहण यानी अपने अंदर लेता है, अपने बॉडी के अंदर, अपने शरीर के अंदर लेता है। और उस अंदर ले लिया उस फूड प्रोडक्ट को, फिर इसको क्या करेगा, डाइजेस्ट करेगा, पचाने का कार्य करेगा, पचेगा और वो चीज़ को पच गया तो फिर उसको क्या करेगा, पूरे बॉडी में उससे एनर्जी मिला उसको परिवहन कर देगा। और पचला के बाद यानी जो चीज़ हमें पच जाएगा, डाइजेस्ट हो जाएगा है ना, तो उस चीज़ को क्या कर देगा, फिर बाहर फेंक देगा, यूजलेस हो जाएगा, तो उसके क्या करेंगे, बहिष्करण कर देंगे, बाहर उसको निकाल देंगे। ये क्रिया होती है। अब सुनिएगा, अब आगे समझते हैं कि जब भोजन अमीबा के समीप आता है, अभी यहाँ पे प्रोसेस की क्रिया विधि को देख रहे हैं कि अब कैसे प्रोसेस होता है कि अपने भोजन को अंदर लेता है और उसको डाइजेस्ट करता है, ये सारी चीज़ें अब देखेंगे। अब सुनिए क्या बोला गया कि जब भोजन अमीबा के समीप आता है, यानी जैसे ही अमीबा के समीप कोई फूड प्रोडक्ट आया उसका खाने योग्य, तो क्या करेगा, समीप आता है तो अमीबा अपने कुटपाद को फैलाता है, यानी यहाँ से क्या करेगा, अपने इस स्थान को क्या कर देगा, फैलाएगा, ऐसे करके फैलाएगा और फैला के वो अपने अंदर उसको ग्रहण करने लगेगा। कुटपाद को फैलाकर भोजन को चारों ओर से क्या कर लेता है, घेर लेता है, ताकि वो जो फूड प्रोडक्ट है निकले नहीं, जो कोई भी जीवाणु हो या बैक्टीरिया हो, समझा। अब आगे सुनिएगा, इस उस स्थान को भो, भोजन रसधानी कहते हैं। अब जहाँ पे ये पदार्थ यहाँ पे आ गया, इसी यहाँ पे इस स्थान को यानी कहा जाएगा कि इस स्थान को क्या बोला जाएगा, भोजन रसधानी बोला गया। दिक्कत नहीं ना। अब आगे सुनिएगा, अब उस भोजन रसधानी में क्या चीज़ बोला गया था कि उस भोजन रसधानी में आपको जल होगा यानी वाटर होगा, एंजाइम होगा उपस्थित, यानी जल और एवं एंजाइम उपस्थित होता है जो भोजन को पचाने का कार्य करता है, जो भोजन को क्या करता है, पचाने का, डाइजेस्ट करने का कार्य करता है। और पचे हुए भोजन कोशिका द्रव के साथ मिलकर पूरे शरीर में परिवहन, परिवही, परिवहन हो जाता है। यानी ये कोशिका द्रव है, ये आपका साइटोप्लाज्मा है, ऐसा ना। अब एकरे में क्या करता है, उसका जो भी आपका कोशिका जो उसका एनर्जी मिला वो सारे में मिल जाता है। सेल को चाहिए क्या चाहिए, एनर्जी। एनर्जी क्यों का चाहिए, क्योंकि उसको सेल डिवीजन करना है ताकि वो अपने वृद्धि कर सके, ग्रोथ को बढ़ा सके, इसके लिए एनर्जी इसको लेता है सेल, सेल डिवीजन के लिए। अब आगे सुनिए, आगे क्या बोला गया, कोशिका द्रव के साथ मिल मिलकर पूरे शरीर में परिवह, परिवहन करने का कार्य करता है। फिर आगे सुनिए क्या बोला गया, तथा अमीबा में बहिष्करण, यानी कह सकते हो कि अमीबा में जो बहिष्करण होता है, अपशिष्ट पदार्थ का बाहर निकलता है अस्थायी छिद्र के द्वारा, यानी इसका कोई स्थान निश्चित नहीं रहता कि किस छिद्र के द्वारा अपशिष्ट पदार्थ को निकाला जाए, समझना। तो यही चीज़, यही पूरा आपका ये जो चीज़ है ये आपका बताया गया, है ना। ये ओवरऑल पूरा आपको पाँच नंबर का प्रश्न है जो पूछा जाएगा, ऑलमोस्ट वीवीआई है 10th class के लिए। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं आगे इससे रिलेटेड, इसी, इसी चीज़ से, इस प्रश्न से रिलेटेड, अमीबा से रिलेटेड आपको कुछ ऑब्जेक्टिव बता देते हैं ताकि ये ऑब्जेक्टिव आपको पूछा जाए तो आप इजी तरीका से इसको आप कवर कर सकें। तो यहाँ से ऑब्जेक्टिव भी कुछ पूछे जाते हैं जिसको हम लोग देख लेते हैं। तो सुनिएगा, पहला ऑब्जेक्टिव आपको क्या पूछा जाएगा, जो कि अमीबा का आकार हमेशा बदलते रहता है, यानी आपको ये याद रखिएगा नोट में कि अमीबा का आकार हमेशा बदलते रहता है। जैसा कि हमने बोला कि अमीबा का आकार का होता है अनिश्चित होता है, समझे ना। अमीबा क्या होता है, एक कोशिकीय जीव होता है, समझे ना, एक कोशिकीय जीव होता है। फिर आगे सुनिएगा, अमीबा अपना भोजन कुटपात के द्वारा ग्रहण करता है। जिस स्थान से अमीबा जो है भोजन को ग्रहण करता है उस स्थान को क्या बोला गया, कुटपात बोला गया।
अब आगे सुनिएगा, अमीबा में गति करने के लिए सिलिया यानी यानी उसको मोशन करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए अमीबा में गति करने के लिए सिलिया या फ्लैजिला पाया जाता है, ताकि वो अपने फूड प्रोडक्ट की ओर अग्रसर हो सके, आगे जा सके। तो उसके लिए उसमें क्या पाया जाता है, सिलिया और फ्लैजिला पाया जाता है। अब आगे सुनिएगा, अगला आपका पॉइंट है कि अमीबा में पोषण यानी कह सकते हो अमीबा में शोषण, अमीबा में श्वसन की क्रिया कोशिका झिल्ली से होता है, कोशिका झिल्ली से विसरण विधि द्वारा होता है। सुनिएगा, अमीबा में पोषण की क्रिया कोशिका झिल्ली, अमीबा में श्वसन की क्रिया, सॉरी, अमीबा में श्वसन की क्रिया कोशिका झिल्ली से विसरण विधि द्वारा होता है। आगे सुनिएगा, अमीबा मृदु जलीय प्राणी संपोषी एकोशिकीय जीव होता है। अमीबा मृदु जलीय प्राणी संपोषी एकोशिकीय जीव होता है। तो ठीक है दोस्तों, यहीं तक इस वीडियो को रखते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, see you soon, love you guys. अगले क्ला अगले वीडियो में फिर फिर मिलेंगे। यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, बाय।